हुआ है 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 गाइस हाइआ वेलकम बैक टू मैं चैनल सिंपल ब्यूटी एंट लाइप स्टाइल त यहां पही दो रहे हूं आप चाहां तो नैलाउन वाली रोप का यूँज कर सकते हैं ऐस तरह के इस तारा की सुतली वाली जो डादी है मार्कट में आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं ये सारी रोप आपको मार्केट में बहुत एजी ली मिल जाएंगी और बहुत जादा महेंगी भी नहीं आती है यहाँ पर मैं सुई और उन का यूज़ कर रही हूँ या मजबूत धागे का यूज़ कीज़े आप इस तरह से हमें पैटर्न एक सर्कल में छोटा सा क्रियेट कर लेना है तो सुई की हेल्प से पहले हम छोटा सा एक सर्कल बना लेंगे तो इस तरह से मूब करते जाए और इसको सिलाई लगाते जाए बहुत एजी लग जाता है नीचे से धागा निकालिये और उपर की तरफ रोफ के नीचे से धागा निकालते हुए हम उपर की तरफ लगाएंगे अब हम सिर्फ छोटा सा क्रियेट कर रहे हैं बाद में सिलाई हम पूरे में लगाएंगे लेकिन पहले हम छोटा बनाएंगे यह देखे यह गोल कुछ इस तरह से हम बना लेंगे यह देखे यह मैंने इतना बड़ा बना लिया है और इसके बाद मैं यह उन निकाल दे रही हूं इसको आप चाहो तो और बड़ा बना लो यहाँ पर एक बड़े बर्तन का इस तरह के यूज करना है आपको जो भी शेप चाहिए उस तरह के बर्तन का यूज करिएगा और एक भात का ध्यान रिकिएगा नीचे का जो बॉटम होगा उसका वो बिल्कुल फ्लैट वाला होना चाहिए तो यहाँ पर क्लिंग फिल्म का यूज कर रही हूँ आप किचन में कोई भी पैकेट का यूज कर सकते हैं और यहां से दो से तीन दोहरे मैं यूज करूंगी और जितना उचा आपको चाहिए उतना उचा आप इसमें क्लिंग फिल्म को लगाएंगे आप उपर तक सेट करना है आप बॉटम पे एयर को निकाल के चिपका देना अच्छे से अब यहां पे मैं पहले ग्लू गन का यूज करूंगी लेकिन बाद में हम इसमें सिलाईयां भी लगाएंगे तो स्रिफ हम पैटन बना रहे हैं भी त कि उसके साइड में इसतरा से हम लगा रहे हैं और इस तरह से लगाते हुए हम पूरा इसको एक पैटन गोल में क्रियेट कर लेंगे तो यह देखे यह मैंने इतना कर लिया है और इसी तरह से मैं पूरा कर लूँग इसको तो गाइस ये देखे ये जितना बड़ा मेरा बॉटम है उतना बड़ा मैंने इसको पूरा फुल कर लिया है अब ही क्या करना है जब हम नीचे की तरफ आएंगे तो रोप को थोड़ा सा नीचे की तरफ रखते हुए अंदर की तरफ हम ग्लू लगाएंगे ये नीचे की अब हम ग्लू लगा करके इसको स्टार्ट करेंगे लगाना कि ये देखे इस तरह से अब गुमा गुमा के इसी तरह से हम इसको लगाते जाएंगे और पूरा मैं इसी तरह से कंप्लीट कर ले रही हूँ और ये देखे ये मैंने जहां तक कंप्लीट किया है जहां तक मुझे उचाई इसकी चाहिए आपको जितना उचा रखना है उतना उचा आप कर सकते हो इससे आधा भी आप लगा सकते हैं और इसको उपर भी आप लग भाला सकते हैं अब हम इसको रिमूव करेंगे से रिमूव करने के लिए इस तरह से पैकेट को पकड़ लीजए जो पैकेट हमने उपर की दो कि द्रफ लगाया है निकाली और नीचे की तरफ हमें देखिए đã साइड में नीचे इस तरह से हलका हलका चारो तरफ से हमें पहले इसको धीला कर लेना है इस तरह से धीला हो जाएगा और फिर इसको हम नीचे की तरफ पूरा निकाल देंगे अलग कर देंगे ये देखे ये निकल गया है और ये बर्धन हमारा अलग हो गया है और यह जो हमने बना के राख किया है वो भी हमारा अलग हो गया है अब इसकी जो ये पैकेट है इसको हम रिमूब कर लेंगे इसी तरह से इसको भी हटा देना है तो गाइस ये देखे ये मैंने इसको हटा दिया है अब ये कम्प्लीट नहीं हुआ है क्योंकि हमने ग्लू लगाया था इसमे अब हम इसको सिलाईया लगाएंगे तो सिलाईया लगाने के लिए मैंने उन लिया है कोई भी बिस्तर सिलने वाला मजबूत धागा या उन आप ले लिजे दोहरे करके और उस पर हम नीचे उपर तक पूरा इसको ज्वाइन कर लेंगे तो बहुत इजी है इसको जटपट ये हो जाएगा बस तीन तीन चार चार रोप ले करके आप इस तरह से तिर्चा तिर्चा उसमें सिलाई लगाते जाएए यह देखे जैसे मैं लगा रही हूँ और ये काफी मजबूत फिर बन जाएगा और ये निकलेगा भी नहीं फिर जहां प्रापर लगा भी नहीं ता गलू वहाँ पे भी ये सेट कर देगा सिलाई यह देखे मैं चारो तरफ से इसमें लगा रही हूँ और उन जो लिया है वो मैंने दोहरा कर लिया है तो आप भी दोहरा कर लीजेगा ताकि यह काफी मजबूत हो जाएगा और जो कलर का आपका रोप है उसी कलर की आप धागे लीजेगा इसमें तो यह कंप्रीट करेंगे प तो यह हो गया है डन पूरा और यह देखे यह सिलने के बाद यह और भी मजबूत हो गई है और परफेक्ट हो गई है आप चारो तरफ से बासकेट हमारी अब इसको आप वाश भी करिएगा तो यह ग्लू निकलेगा नहीं और अराम से यह सट रहेगा अब यहां पर फिर से में लिया हुए है यह देखे कॉटन लेना है कप्ला और ध्यान रखिएगा कॉटन ही लेना है और दो पीस में लेंगे और साथ में यह मैं एक फोम ले रही हूँ फोम की जंगा पे आप चाहो तो मोटा कोई और कोप्रा भी ले सकते बीच में जीन्स वगरे का पैंड का या यह भी में बिल्कुल है मैं आप यह करने के बाद मैं यहाँ पे फिर से कप्डा ले रही हूं बennialक्रीवी है कप्डा की जो लम्बाई है इसी इसी सर्कल के हिसाब से लेनी है तो नाप लीजे और उसी तरह से कपड़े की लमभाई ले लिजिए और सरकल से एक इंच ज्यादा लिजेगा और ये कपड़ा मैने डबल कर लिया है अब मैं इसकी उचाई बताती हूं उचाई कैसे ली है मैंने तो जो ये उचाई है वो आपकी ये जो बास्केट है उसको नाप लीजे और बास्केट के बाद आप तीर इंच एक्स्ट्रा रख दीजेगा नापने के बाद तो इस तरह से मैंने डबल उचाई ली है इसकी अब इसमें चारो तरफ से इसको हम लगा लेंगे गुलाई में तो ये देखें ये मैंने चारो तरफ से इसको लगा लिया है साइड में मैंने जॉइन कर दिया है और इसको हम सीधा नहीं करेंगे इसको हम उल्टा ही रखेंगे इस तरह से और इसको अंदर हम सेट कर लेंगे यह प्रॉपर हम सेट करेंगे और जो एक्स्ट्रा कपड़ा हमने रखा था उसको उपर की तरफ हम मोड देंगे यह देखिए मैंने यह सेट कर लिया और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो उपर की तरफ मैंने मोड दिया है यहां पर ये देखें इस तरह से मोड दीजेगा आप चाहो तो इसको जॉइन कर सकते हैं सुई से या फिर इसी तरह रहने दे आप इसको वाश भी कर सकते हैं निकालके तो मैं इसको जॉइन नहीं करूं चारो तरफ से यह देखें यह मैंने सिलाई लगा दिया अपने हिसाब से आप कुछ भी शेप इसको फ्लार बना सकते हैं कुछ भी और इसके उपर मैं इसको लगाने वाली हूँ आप इसको नाप लीजे और इसके बाद से इसको साइट में हम औरे पटी मैंने कट करके रख और पटी कट करिएगा सीधी नहीं और यह देखे यह मैंने जॉइन कर दी है चारो तरफ से जॉइन करने के बाद मतलब गोलाई में जॉइन करने के बाद हम यहां पर जो सिलाई के बाद हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक बच रहा है कॉर्णर में इसकी हलकी हलकी कटिंग कर कर देंगे लेकिन याद रखिएगा सिलाई हमारी कट नहीं होनी चाहिए अधर वाइस खराब हो जाएगा इस तरह से मैं कट कर ले रही हूं कि साइड में पूरे गुलाई में कट करने के बाद हम इसको मोड़ेंगे और फिर से सिलाई लगा देंगे यह पाइपिन हमारी कम्प्लीट हो जाएगी चारो तरफ मोड़ दीजे इसको सिलाई लगा लेजे इस तरीके से सेट करके तो यह सिलाई हमें एक बर और लगाएंगे इसमें और यह गोल हमारा लिट तयार हो जाएगा यह देखे इस तरीके से अब मैं यहां पर चोटा सा एक गोल कपडा लिया है मैंने इसमें रनिंग स्टिच की है सुई से और इसमें छोटा सा पीस में कपड़े का भर रही हूं इसको रनिंग स्टिच की है इस धागे को हम खीच देंगे इस तरह से अंदर मैंने सेम ब्लैक भर दिया है इसमें और चाहो तो आप कॉटन भी डाल सकते हैं अब इस पे हम सिलाईयां लगा के इसको गोल बना लेंगे इसको कट कर दीजे एक स्ट्रा फैब्रिक को और इसमें सिलाईयां लगा देंगे जो बनाया है हमने यहां बीच बीच में हम लगाएंगे और इसकी सिलाई दो तीन बार लगा करके इसको टांग देंगे इस तरह से बीच में लगा कि इसको टांग दीजे तीन-चार बार ताकि ये मजबूत हो जाए और ये बनके ये लेडी हो गया है आप देख सकते हैं और अब हम इसका हैंडल बनाने वाले हैं आप चाहो तो बिना हैंडल भी रख सकते हैं इस तरह हैंडल भी लगाऊंगी तो आप स्कूल की बेल्ट या फिर कोई भी एक बेल्ट ले सकते हैं और बेल्ट के लिए हमें यहां पर कपड़ा लेना होगा तो कपड़े को पतला करके हमें साइड में सिलाई लगानी हैं तो सिलाई लगा लेते हैं और इस तरह सिलाई लगा करके इसको हम सीधा कर लेंग तो यहाँ पेन का यूज़ करते हुए मैं इसको सीधा कर रही हूँ कपड़े को जो हैंडल का हमारा कपड़ा है यह देखे यह मैंने बेल्ट को कट करके इसमें डाल दिया है अब हम इसके हैंडल यहां यहां लगा लेंगे यह बिल्कुल आप्शनल है आप चाहोतो कर सकते हैं नहीं तो आप रहने दें यहां मैं सुई की हैल्प से इसको मैंने टाग दिया है दोनों साइड में इस तरह से एक हमारा पॉट बनके भी रेडी हो गया है ये रोटी बास्केट बनके हमारा रेडी हो गया ये बिल्कुल वाशबल है आप इसका उपर वाला कपड़ा निकाल के वाश कर सकते हैं और जब हैंडिल लगाईएगा तो बहुत ही मजबूत है इसमें हमने धागा भी लगाया है सुई धागे से भी सिलाई की है लिट के साथ यूज कर सकते हैं बिना लिट के साथ आप यूज कर सकते हैं वीडियो अच्छी लगते तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेर एंड कॉमेंट जरूर करेगा तो डेफिनेटली आपको ये पैंटी लाइनर्स यूज करनी चाहिए लिंक डिस्रप्शन बॉक्स में दे रही हूं आप वहां से बाई कर सकते हैं